Hello dear friends, welcome to exam Guruji. आज हम टॉप थर्टी का पार्ट नंबर जो है 27 डिस्कस करने वाले हैं। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। जितना भी क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आते हैं वो सारे ही सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ऐसा नहीं है कि हमने कोई क्वेश्चन जो है रिपीट इस सीरीज में किया है। जैसे कि इस सीरीज की जो फर्स्ट पार्ट था उसमें जो क्वेश्चन हमने डिस्कस किया वो सेकंड में नहीं था, वो वहाँ से लेकर अभी तक वो क्वेश्चन जो है कभी भी रिपीट नहीं हुआ है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि super elevation on road is. Super elevation जो होता है रोड पर क्या होता है, आपको ये बताना है। तो पिछले वीडियो में हमने कुछ इसी तरह का क्वेश्चन डिस्कस किया था सुपर एलिवेशन के ऊपर। तो सुपर एलिवेशन जो होती है आपको पता है कि भाई ये जो होती है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होती है उसको रजिस्ट करने के लिए जो सुपर एलिवेशन होती है वो प्रोवाइड की जाती है। तो ये आपको पता होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल कर्व जो होता है वहाँ पर ये प्रोवाइड की जाती है सुपर एलिवेशन जो होती है। आपको पता है कि सुपर जितनी ज़्यादा व्हीकल जो होता है उसकी ज़्यादा स्पीड होगी, वो जो तेज़ गाड़ी चलेगी उसके लिए तो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, लेकिन जो धीरे धीरे से चलती है गाड़ियाँ उनके लिए थोड़ा बहुत कष्टदायक हो सकता है, क्योंकि उनकी जो गाड़ी होती है वो अंदर के लिए पलट सकती है अगर सुपर एलिवेशन आपने ज़्यादा प्रोवाइड की होगी तो। तो सुपर एलिवेशन जो होती है रोड पर वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्पीड ऑफ व्हीकल के, इस पर ही डिपेंड करती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, the stopping sight distance for traffic control on highway depends on the total reaction time of driver. This time is best explained by PIV theory. Here V stand for. V का V की फुल फॉर्म क्या होती है हमें ये बताना है। तो यहाँ पर मैंने हमने सभी के बारे में डिस्कस किया था कि भाई P जो होता है वो क्या होता है, परसेप्शन होता है। I क्या होता है, इंटेलेक्शन होता है। E क्या होता है, इमोशन होता है। एंड V जो होता है वो वोल्यूशन होता है, ब्रेक लगाने तक का समय। इसको आप इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, वोल्यूशन टाइम। ऑप्शन यहाँ पर ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। We for वोल्यूशन यानी कि ब्रेक लगाने वाला टाइम जो होता है उसको आप बी से एक्सप्रेस कर सकते हैं। वैसे आपको सभी के बारे में पता होना चाहिए कि परसेप्शन क्या होता है। तो परसेप्शन जो होता है किसी वस्तु या स्थिति को समझने के लिए जो समय लगता है उसको आप परसेप्शन बोल सकते हैं। जैसे कि आंख, आंखें जो होती है, कान जो होता है, इनका कार्य जो होता है ये परसेप्शन में ही आएगा। उसके बाद इंटेलेक्शन होता है, आई जो होता है ये आप मान के चलिए कि सिचुएशन क्या है उस पर विचार करना है, तो ये ब्रेन का कार्य हो सकता है आपका ब्रेन का। उसके बाद ई आता है हमारे पास इमोशन। इमोशन जो होता है ये क्या होता है कि हमारी जो भावनाएं हैं जैसे कि डर, गुस्सा वगैरह, ये इसके अंदर आ सकता है। तो वोल्यूशन के बारे में तो हमने बता दिया, तो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए तो capacity of a single lane road is, capacity of single road lane road is, क्या होती है कैपेसिटी ऑफ सिंगल लेन की जो, जो रोड होती है? तो कैपेसिटी जो होती है सिंगल लेन की वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है average centre to centre spacing of the vehicle. Inversely proportional होगी average centre to centre spacing जो होती है व्हीकल की उसके। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था, shape of the give away sign in the traffic signal. Give away, give away का जो साइन होता है वो क्या होता है, रास्ता देने का संकेत क्या होता है? रेक्ट एंगुलर, ऑक्टागोनल, सर्कुलर या फिर इन्वर्टेड ट्रायंगल। तो ये ट्रायंगल होती है लेकिन इन्वर्टेड होती है, उल्टी होती है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो ये चीज़ आप याद रखिए कि भाई गिव रास्ता देने का जो होता है क्या होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, toughness property of an aggregate can be tested by adopting. Toughness कि भाई हमारा जो एग्रीगेट है वो कितना टफ है, तो उसकी प्रॉपर्टी जो होती है एग्रीगेट की वो आप टेस्ट कर सकते हैं बाय किसको एडॉप्ट करके। तो ये एग्रीगेट की जो इम्पैक्ट टेस्ट जो होता है उसके द्वारा ही आप टफनेस को ज्ञात कर सकते हैं, अडॉप्ट कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। इम्पैक्ट टेस्ट जो होता है उसके द्वारा ही टफनेस जो होती है उसको आप फाइंड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे भाई एग्रीगेट के तीन केसेस आते हैं कि भाई हमारा एग्रीगेट कितना टफ है उसको लेकर कि गुड है, मीडियम है, वेरी लो एग्रीगेट है। या फिर वैल्यू जो होती है सिक्स से कम होती है तो वो हमारा जो एग्रीगेट होता है वेरी लो एग्रीगेट होता है। अगर वैल्यू हमारी वैल्यू जो होती है चौदह से सतारह के बीच में होती है तो उस केस में मीडियम होता है हमारा एग्रीगेट। ग्रेटर देन नाइनटीन होता है तो उस केस में हमारा जो एग्रीगेट होता है बहुत ही अच्छा होता है, गुड होता है उन्नीस के लिए। तो ये तीनों पॉइंट भी आप याद कर सकते हैं, एग्जाम में इसको लेकर भी क्वेश्चन बन सकता है आपका। अगला क्वेश्चन देखें तो combination of rail fitted on sleeper and resting on ballast and sub grade is known as. Combination of rail fitted on sleeper fit की गई है, रेस्टिंग ऑन ब्लास्ट पर रेस्ट कर रही है एंड सब ग्रेड पर is known as permanent way, temporary way, road way, point and crossing. क्या उसको हम बोलते हैं? ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
सो, इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर हो जाएगा परमानेंट वे, हम उसको बोलते हैं। Combination of rail fitted on sleeper and resting on ballast and subgrade is known as permanent way. Permanent way जो होता है ये साठ सेंटीमीटर ऊपर होता है, ये चीज़ भी आप याद रखिए। जो अर्थ सरफेस होता है उससे सात सेंटीमीटर ऊपर होता है, ये चीज़ भी आप याद रखिए। अब यहाँ पे रेलवे में कुछ फिलिंग एंड कटिंग के लिए स्लोप्स रखे जाते हैं, तो ये दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आप फिलिंग स्लोप की बात करेंगे, फिलिंग स्लोप जो होता है वो टू रेशो वन होता है, यानी कि H horizontal and one vertical. और अगर आप कटिंग की स्लोप की बात करेंगे, कटिंग जो होता है उसके लिए तो वन पॉइंट फाइव यानी कि डेढ़ रेशो वन का स्लोप होता है। ये भी एग्जाम में इम्पोर्टेंट है, इसको लेकर भी क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद देखिए the device that is use to transfer the weapon, the device that is use to transfer the weapon, passenger coach और locomotive from parallel track without any shunting is known as, without any shunting उसको आप ट्रावर्सर बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा, ट्रावर्सर। अगले देखिए, what is the value of slope required for coning of wheel. Coning of wheel के लिए स्लोप क्या रिक्वायर्ड होता है कोनिंग ऑफ व्हील के लिए? ये क्वेश्चन हम एक दो बार डिस्कस कर चुके हैं। कोनिंग ऑफ व्हील्स के लिए जो स्लोप रिक्वायर्ड होता है वन इन ट्वेंटी होता है, one in twenty. Option C इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the minimum depth of ballast crushing for a broad gauge wooden sleeper of size. Wooden sleeper का साइज दिया गया, ब्रॉड गेज के लिए पूछ रहा है seventy seven seventy five centimetre sleeper spacing, क्या आंसर रहेगा? मिनिमम डेप्थ जो होती है तो ब्रॉड गेज के लिए ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होती है। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, which of the following is the ratio of absolute velocity to mass density. Absolute velocity and mass density का जो रेशियो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोला जाता है काइनामेटिक विस्कोसिटी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, which of the following fluid can be classified as non Newtonian fluid. Non Newtonian fluid के नाम से आप किसको जानते हैं यहाँ पर? अब नॉन न्यूटोनियन जो होता है जो लिक्विड की फॉर्म में होता है, वैसे लिक्विड की फॉर्म में तो ब्लड भी होता है लेकिन इसका क्लोटिंग हो जाती है, जम जाता है, तो ह्यूमन ब्लड एंड टूथपेस्ट जो होता है वो नॉन न्यूटोनियन होता है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Kerosene and diesel oil and water, ये तीन जो होते हैं ये न्यूटोनियन के एग्जाम्पल होते हैं, न्यूटोनियन फ्लूइड के एग्जाम्पल हैं ये। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, when a fluid mass rotate without any external forces, fluid का जो मासेस है वो रोटेट कर रहा है विदाउट एनी एक्सटर्नल फोर्सेस, जो बाहर की फोर्स है वो नहीं लग रही है, being impressed on it then it is called as, तो हम उसको क्या बोलते हैं?
उसको क्या बोला जाता है? फ्री वोर्टेक्स फ्लो बोला जाता है, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो देखिए इस क्वेश्चन के लिए आंसर फ्री वोर्टेक्स हो जाएगा। फ्री वोर्टेक्स फ्लो जो होता है उसको आप इरोटेशनल फ्लो भी बोलते हैं, इरोटेशनल फ्लो भी बोल सकते हैं। फ्री वोर्टेक्स फ्लो जो होता है, जैसे कि ये आपको कहीं और कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा, जैसे कि वॉश बेसिन होती है, गाइड वेन जो होती है, इम्पलर जो होती है, वहाँ पर भी आपको फ्री वोर्टेक्स फ्लो ही देखने को मिलता है। अब एक और पॉइंट होता है जो फोर्स वोर्टेक्स फ्लो होता है, जिस पर फोर्स लगा के रोटेट किया जा सके उसको फोर्स वोर्टेक्स फ्लो फ्लो बोलते हैं। यहाँ पे कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रही है तो फ्री का है, ये फ्री वोर्टेक्स मोशन आप इसको बोलेंगे, लेकिन इस पर फोर्स लगेगी तो आप इसको फोर्स वोर्टेक्स फ्लो बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, the coefficient of discharge for internal mouthpiece which is running is full. The coefficient of discharge जो होता है इंटरनल माउथ पीस के लिए which is running full is क्या होता है? रनिंग फुल के लिए zero point zero seven zero seven होता है रनिंग फुल के लिए। रनिंग फ्री के लिए भी होता है एक, तो रनिंग फ्री के लिए 0.5 होता है। ये रनिंग फ्री है, ये रनिंग फुल है, तो ये आप याद रखिए, फ्री फुल, सिर्फ यही डिफरेंस है, बाकी कुछ नहीं है। फ्री फ्री वैसे हाँ देखा जाए तो आप देखिए यहाँ पे ट्रिक भी बन सकती है आपकी, फ्री एंड फुल। एफ तो आपको पता है कि अकॉर्डिंग टू हम डिक्शनरी के ही चलते हैं, ए बी सी डी इस तरह से चलते हैं, तो एफ पहले आएगा, ये भी पहले आता है, फिर आर देखिए ये पहले आएगा, यू बाद में आता है, P Q R T U कितने दूर चला गया, तो इस तरह से 0.5 इसके लिए, फुल के लिए 0.7, ये देखिए 5 7 पहले बाद में, तो ये इस तरह से ट्रिक भी बन सकती है आपकी, तो आपको याद करने के लिए आसान हो सकता है ये, तो इसको आप अच्छी तरह से याद कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज आपको इस तरह से दिया हो सकता है, C and D, C D for internal mouthpiece which is running full या विच इज रनिंग फ्री, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, laminar flow takes place in circular pipes. Laminar flow जो होता है वो आपको सर्कुलर पाइप्स में देखने को मिल रहा है। At what what distance from the boundary does the local velocity equal the average velocity.
So point twenty nine R A इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ देखते हैं, the notch angle for maximum discharge over a triangular notch is. Notch angle जो होता है मैक्सिमम डिस्चार्ज जो हो रहा है किसके ऊपर हो रहा है, ट्रायंगुलर नोच जो है उसके थ्रू हो रहा है। तो क्या होता है नोच एंगल जो होता है मैक्सिमम डिस्चार्ज के लिए, 20 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री या फिर 120 डिग्री। तो नोच का एंगल जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, एक कंक्रीट और मैसनरी स्ट्रक्चर, कंक्रीट या फिर masonry structure placed in an open channel over which the flow occur is called as, उसको आप क्या बोलते हैं? तो कंक्रीट या फिर मैसनरी का स्ट्रक्चर जिसके ऊपर ओपन चैनल पानी जो होता है फ्लो होता है उसको आप बांध ही बोलते हैं। बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो flow of water through under atmospheric pressure is called. Flow of water through under atmospheric pressure is called as. तो बोल रहा है कि flow of water through under atmospheric pressure, ऐसा पानी, एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं समझा रहा हूँ आपको कि भाई एक ऐसा पानी जिसके ऊपर जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है वो किस में लगता है? तो वो नदियाँ, रिवर्स जो होती है, ओपन चैनल जो होता है, नहर वगैरह जो होती है, वो उसका जो पानी होता है उस पर, उसकी जो ऊपर की सतह होती है उस पर वायुमंडलीय दाब लगता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर दिया गया ओपन चैनल रिवर्स होता है, जो नहर वगैरह होती है वो होता है, तो उन सभी पर जो उ, उनका जो पानी होता है, उनकी, उनके पानी के ऊपर की सतह जो होती है, सरफेस जो होता है, ऊपर का जो सरफेस होता है उस पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a pitot tube velocity of flowing fluid at any point in a pipe is given by. क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए? यहाँ पर ऑप्शन कुछ अजीब से दिए गए हैं। In a pitot tube velocity of flowing fluid at any point in a pipe is given by. Velocity of flowing fluid जो होती है वो क्या होती है? V is equal to under root two G H, two G H होती है। तो यहाँ पे अंडर रूट भी होना चाहिए था, बाकी सारे ऑप्शन तो अजीब हैं ही हैं, तो under root two G H होता है वेलोसिटी जो होती है फ्लोइंग फ्लूइड की। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, most commonly used pump for lifting water in water supply mains के लिए। Most commonly used pump for lifting water in water supply mains is.
तो मान के चलो कि आपको कहीं मेन स्टेशन पर पानी पहुंचाना है, तो वहाँ से आप डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो मेंस के लिए पानी पहुंचाने के लिए जो पंप यूज किया जाता है लिफ्ट करने के लिए, वो होता है axially flow pump. Axially flow pump जो होता है यही यूज किया जाता है, क्योंकि इसकी जो एफिशिएंसी होती है बहुत ही ज़्यादा होती है, इसलिए ये पंप यूज किया जाता है। अगला देखिए, maximum size of clay particle is, clay particle जो होते हैं उसके मैक्सिमम साइज क्या होता है। सबसे पहले आपको मिनिमम साइज पता होना चाहिए, मैक्सिमम तो आपको पता लग ही जाएगा। मिनिमम साइज जो होता है ये मिनिमम होता है, ये मैक्सिमम होता है। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। क्ले पार्टिकल की बात हो रही है भाई, सिल्ट की बात नहीं हो रही है। सिल्ट का जो मैक्सिमम होता है वो zero point zero seven five M M होता है सिल्ट का, ये सिल्ट का साइज है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि भाई मैक्सिमम कौन सा होता है एंड मिनिमम कौन सा होता है। ये सिल्ट का मैक्सिमम मैंने आपको बताया, मिनिमम जो होता है ये मिनिमम होता है सिल्ट का जीरो पॉइंट दो जीरो दो एम एम, ये सिल्ट का होता है। वैसे इस कॉमन चीज़ें हैं, सभी को पता है। अगला क्वेश्चन देखिए, liquefaction process is generally seen in which type of soil. द्रवीकरण की जो प्रोसेस होती है आपको किस तरह के सॉइल में देखने को मिलती है। लिक्विफिकेशन की जो प्रोसेस होती है इसमें क्या होता है कि जो सॉइल होती है उसका उसके अंदर पानी होता है तो वो वर्टिकल डायरेक्शन में ऊपर की ओर बहने लगता है, उस पर एक वर्टिकल प्रेशर काम करता है, उसकी वजह से उस पानी जो होता है ऊपर की ओर ऊपर की ओर बह बहता है। तो उससे क्या होता है कि हमारी जो सॉइल वगैरह होती है वो लूज हो जाती है, सैचुरेटेड हो जाती है। तो इस प्रोसेस को आप लिक्विफिकेशन बोल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर लूज सैचुरेटेड सैंड जो होती है आपको इस सॉइल में देखने को मिलती है। लिक्विफिकेशन की जो प्रोसेस होती है लूज सैचुरेटेड सैंड या फाइन सैंड जो होता है इसमें आपको देखने को मिलती है। जो छोटी छोटी सिल्ट होती है ये इन सभी में आपको देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is the correct sequence of plasticity of mineral in soil in an increasing order. इस क्वेश्चन में हमारा आंसर सी आंसर हो जाएगा, silica, kaolinite, illite and montmorillonite is correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, consistency index of soil is क्या होता है। तो कंसिस्टेंसी इंडेक्स जो होता है वो होता है liquid limit minus natural water content over plasticity index. Option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा था, coefficient of permeability of clay is not more than, not clay के लिए सबसे पहले आपको परमेबिलिटी जो होती है इसके बारे में पता होना चाहिए। परमेबिलिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है, एक ऐसी क्वालिटी होती है क्ले की जिसके अंदर पानी जो होता है ईजिली फ्लो कर सकता है, उसको परमेबिलिटी आप बोलते हैं।
तो ये जो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है क्ले के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्ले के बारे में पता होना चाहिए। क्ले के लिए जो होती है वो ten raise to sorry one into ten raise to power minus six centimetre second होती है, पर सेकेंड होती है। ये चीज़ आप याद रखिए, सेंटीमीटर पर सेकेंड होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी होना चाहिए था, यहाँ पे माइनस सिक्स छः भी होना चाहिए था, लेकिन तो यहाँ पे नहीं दिया गया, तो ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा one into ten raise to power minus six centimetre per second ये होती है। उसके बाद सिल्ट जो होती है उसके लिए भी आपको पता होना चाहिए। सिल्ट के लिए one into ten raise to power minus three से लेकर one into ten raise to power minus four ये सिल्ट के लिए होती है कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं इन एनालिसिस ऑफ रेत। जब भी आप एनालिसिस ऑफ रेत कर रहे हैं तो the quantity of dry mortar for 10 meter of brick work is taken as, sorry यहाँ पे टेन स्क्वायर मीटर, मीटर नहीं है, टेन क्यूबिक मीटर होगा। टेन क्यूबिक मीटर के लिए dry quantity of dry mortar जो होती है उसका आपको एनालिसिस करना है, तो कितना होगा। तो देखिए जब भी आप एनालिसिस ऑफ रेट करते हैं तो क्वांटिटी ऑफ ड्राई मोटार जो होती है ये थर्टी परसेंट होती है जो मैसनरी की वॉल्यूम होती है। मैसनरी की वॉल्यूम मान के चलो कि जितनी होगी उसका थर्टी परसेंट होती है, ये चीज़ आप याद रखिए। तो यहाँ पे टेन परसेंट, टेन क्यूबिक मीटर दिया है तो इसका थर्टी परसेंट आप निकालेंगे तो तीन क्यूबिक मीटर आता है। ये चीज़ आप याद रखिए, तीन क्यूबिक मीटर आता है, टेन परसेंट होता है, थर्टी परसेंट होता है। तो देखिए टेन क्यूबिक मीटर हमारे पास दिया तो टेन का थर्टी परसेंट ओवर हंड्रेड आप करेंगे तो ये देखिए तीन हमारे पास आंसर आ गया, थ्री यहाँ पे क्यूबिक मीटर होगा। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Thirty cubic metre, thirty percent, option D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। उसके बाद ये तो कॉमन क्वेश्चन है, सभी को पता है कि किस तरह इस तरह से इस क्वेश्चन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for small opening up to five square feet in plastering and painting no deduction जो होती है हम नहीं करते हैं, इन सभी के लिए डिडक्शन नहीं करते हैं। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तो weight per metre of twenty M M diameter bar is, weight per metre twenty M M diameter, twenty M M की एक स्टील की बार है, उसका डायमीटर ट्वेंटी एम एम है, उसका हमें वेट निकालना है एक मीटर के लिए कितना होगा। इजी है, सारे कुछ इजी तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं, बहुत ही लेंथी तरीका आपको नहीं यूज़ करना है। इसके लिए ट्वेंटी का स्क्वायर ओवर एक सौ बासठ पॉइंट टू इस तरह से आप फाइंड, फाइंड आउट कर सकते हैं। यानी कि डी का स्क्वायर ये फॉर्मूला है एक सौ बासठ पॉइंट दो, डी का स्क्वायर यानी कि डायमीटर का स्क्वायर। तो आप इस तरह से आ, कोई भी आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, तो हमारा आंसर सी आंसर बन जाएगा। आप फाइंड आउट करके देख सकते हैं भाई, कैलकुलेट आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, लोकल शेयर फेलियर में occur in, local shear failure जो होता है आपको किस में देखने को मिलता है।
तो लोकल शेयर फेलियर जो होता है वो आपको loose sand and soft clay में देखने को मिलता है। बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। एक लोकल शेयर फेलियर होता है, दूसरा जनरल शेयर फेलियर भी होता है। इसके बारे में थोड़े बहुत मैं अपने कम्युनिटी सेक्शन में आपको डाल दूंगा पोस्ट जो है, क्योंकि वहाँ से आपको थोड़ा बहुत और भी देखने को मिल सकता है। वो चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप देख सकते हैं उन सभी को। अगला क्वेश्चन देखिए, the shear force is usually associated with. Shear force जो होती है वो किससे एसोसिएट करती है? तो शेयर फोर्स जो होती है वो बेंडिंग मोमेंट के एसोसिएट होती है, यानी कि कंपेनियन होती है, सहचारी होती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। ये क्वेश्चन हमने रिपीट किया है, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था, क्योंकि एक क्वेश्चन जो है कम पड़ रहा था तो हमने इसी क्वेश्चन को दोबारा से रिपीट कर दिया। Which of the following is the main reason to provide frog in the bricks. ये हमने 26 में फर्स्ट ही क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो आपको पता है कि उसके बारे में हमने डिटेल में प्रोवाइड किया था। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। फ्रेंड्स, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।